नमस्कार दोस्तों आपका मारे यूटउल सुक्राव phi मुख़ा य में स्वाकिट दोस्तों आपके लिए मैं तरह के बिजनाइड्य लेकर आथा हूlow लेकिन आज मैं आपके लिए ऐसा बीजन्स आईडियस ले हुआ हूं जिसकी मार्किट में बहुत ज्याधा इन हर सेक्टर में हर जगा हर घर पे से लेके कोई भी सेक्टर लगा लो हर जगह यह यूज होता है प्रड़क्त जो मैं आपके लिएक रहा है जिसका नेम है स्कुर्यू मेंकिंग बिजनेस जिसको आप ड्राइवल गिंग बो में शीना साथ pane कि युदय उर्फ ऐस सारी आता बंते हैं लुए अपको को साहिपना के जानकारी तक ब्लैक कोटिंग, जिन्ग कोटिंग सभी की जानकारी देऊंगा, अब वीडियो को लास तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो में हर एक बात पर यह आपको कोई फाद बात हो सकती है, तो वीडियो को लास तक जरूर देखना, तो यह बिजनस की इतनी डमान्ड है कि आप इस करके डेली से 20-25 जार असानी से कमा सकते हो क्योंकि इतनी ड्मांड है चाहिए 24 गंटे भी मशीन को चलाओगे फिर भी इसकी ड्मांड पूरी ने यह वी इतनी ड्मांड है इसकी मार्केट में तो आज जो आपको बिश्ची से दिखाने जा रहा हूं है यह पहली मशीन यह दार लगाने के लिए शार्प करने के लिए काम आता है तो सबसे पहले हैडर का काम होता है यहां पर वायर स्टैंड लगेगा आगे वायर स्टैंड से यहां से वायर इंसर्ट होगी आगे यहां से अंतर जाके मिशीन आटमेटिक प्रड़क्शन निकालती जाती है आपने लगानी है और नीचे आप देख सकते हैं यहां पे इस्जाव हैं भी बनेगा अपने बनाना है कोई भी हड आना कोई भी हड किसी भी टाइप कर बने वह बने शुआ है जो इसमें बनने के बाद इसमें जो मुट्री ऐड मशीन होती है तो इसमें जब जो मुट्रील बन गया इसमें oil लगा होता है material को उसके बाद जाएगा polishing drum में material कोई भी होगा क्योंकि अगर मशीन में roll threading machine में कोई भी material डालना है तो उसमें oil remove करना पड़ेगा पे लिए अगर oil लगा होगा तो इसमें बाइब बाइब नहीं होगा और oil लगा होगा जो सब material Its add में head बनायोगा जाएगा और इस स्क्रियूँ बन जाएगा इसमनि कोई भी एकल माइनस के लिए होता है करSpain के फली में अपने मैंने सादो अबती लुक्ता टो लाव तें तो इस मिल जा bekommt है जात mutually झाला टो में मेल इसा मा uneज बन गया उसके बाद में जाएगा जोवादी का उस से में रखिव उने के जितना मैं गया top गया ऊब कि एक मेरा के उदान एक रख़ानों घ्रायए के तो आपने स्क्रियू को इसमें डालना है इसको वाइब्रेटर कहते हैं आज के तरह के सबसे लेटेस्ट मॉडल आई है पहले होता था मैनूल टोक्री स्लगती थी उपर जिसके स्क्रियू एक आदमी मिशीन की उपर खिलारना पड़ता था अगर उसमें उसमें फीड करी जान जैसे यह पूरी फीड बर जाएगी यह आटो कट कर जाएगा जैसे खाली होएगे श्क्रियू आगे कम हो एंगे इसमें तो फिर आटोमेटिक वाइट्र ना फूरा इसमें आटोमेटिक जाके यह लगी होती है कि अब जैसी यह भी जाहोंगे वैसी डल जाएग इसके दो इंची की, और थींची इसके चारिंची मॉड़ल के दिस्के उस्यादा उर्याद का लुनुड के लिए ने किमड़ार करें, पूल ऑन पर स्कुरता है। ऴीटिर द्खाने लगा हूं अब देख सकते हैं वायर का रोल लगा है तो वायर का रोल लगा आउट्मैटिक पश अपने वायर फीड कर देनी है मिशीन ने आउटमेटिक 전에 मिशीन में सबसे पहरे इसक्रू बनता है उसमें त्रेड नेक्स मशीन में डलेगा देखो फुली आटमेटिक मशीन है बस आपने वायर लगानी है आटमेटिक बनके स्क्रू करता जाना है बस नीचे इसके बाद यह जाएगा पॉल्चिंग ड्रम में आपको पॉल्चिंग ड्रम की वीडियो दिखाता हूं इजै कि फॉल्चिंग अपिछ की वीडियो आएगी फॉल्चिंग ड्रम में पलस सक को अपने 10 मिर्ट इसको सीजय में अपने आपने गुमाना है गुमाने को पाथ इसको लकड़ी का पूरतर डाल चाथकर होग वाइल हो जाएगा अब देख सकते हैं सको औयल रिमूव होगे कि अब निकल गया है अब यह आएगा रोल थ्रेड में यह वाइब्रेटर सिस्टम लगा हुओ इसमें यह स्कूड अपने स्कूड स्कूड आला है यह सैंपल के लिए जैसे बन जाता है तो देख सकते हैं कैसे जोम रहे हैं जैसे अबी देखो आ गें प्रीडर यह स्कुरू आगे अगे रित गा है फीन गुटरव जाया जाता है जैसे यूसर में भाएर बलोग़ लये जाये पूरे आपने स्क्रू इसमें वाइब्रेटर में डालना है, फुली आटमेटिक मिशीन ने खुद काम करते रहना है, बलकि इसमें लेबर की बहुत कम जुरूरत होती है, एक स्किल्ड आदमी हो, एक हैलपर हो, तो सारी मिशीन से अपरेड कर लेता है, खुदी, फुली आटमेटिक स्क्रू बनके अब निकलता जा रहा है, इसमें आपका हैडर में हैडर बन गया, पॉलिशिंग ड्रम में पहले इसका और रिमूव हो गया, पॉलिश भी हो गया साथ में, और चूडी भी डलकी, यह त्रेड भी अब डल गया, आप देख सकते हैं, बहुत इजी पर सहसे है, फुली आटमेटिक मेशीन है, कोई भी आथमी चला सकता है इसको, बहुत इजी पर सहसे, यह कुछ आपको मैं रिनिंग प्लांट दिखाने लगा हूँ, यह देखी जैसे रिनिंग सैट अप लगा हुए है, यह कम्प्लीट इसने 10-20 मेशीन लगा हुई है, यह और सैट लगे हैं, कितने रोल थ्रेड लगे हुए है, लगी पूरा कम्प्लीट सैट अप लगा है, इतना इसका डिमांड होती है, कि लोकों ने 10-20-20 मिशीन लगा हुई है, अब देख सकते हैं, यह ड्रैवल स्क्रू बना हुआ है, कितने बड़ी है क्वालिटी, कितनी कॉंटी मे लगा हुए है, इसमें आपने इस नहीं ट्रीटमेंट लगा हुए है, जो आपने बठी वाला बोला वाला वी प्लांड लगा हुए सारा है, यह देखो कितनी मशीन लगे हुए है, और बहुत लोगों के स्वाल होते हैं, कि स्क्रू बन गया, इसको ब्लैक कैसे करें, ब्लै है कि ही ट्रीटमेंट प्लांट आएगा, एक होता है, वो लोग बजट में कोई भी लगा सकता है, वैसी बड़ा प्लांट होता है, कम प्लांट में होगा, ऐसा ड्रम स्पेशल ड्रम बनेगा वो, उसके नीचे हीट बर्नर लगे होते हैं, उसकी मैं आपको वीडियो है कैसे कह रहा हूंगा, दोस्तों ये ब्लैक कोटिंग का परसाइस है, आप देखो ये बर्नर लगा हुए नीचे उपर ड्रम गूम रहा है, तो स्कूरू जैसे बनके बनकर आएगा, तो ब्लैक कोटिंग करनी है आपने, इसमें आपको बस इतना करना है, ड्रम में डालके को 20 मिनать 12-80 गंटा गुमान आए नीच हीट होने के पाद इसको आपने का इतने में डाले हुए फिकश होगे तो आउटमेटिक हाड भी हो गाल गाल तो ये दोस्तों नीचे ड्रैयर मशीन है, इसमेश मूअ जैसे काज़ जैसे कमिकल के कामिकल में डालने के बाद ड्रैर मे ओंआएगा तो कितना बड़ी जहां ब्लयक कोटिकग भी होगा उसका पानी में नेगल घाल हाड भी हो गया बिल्क भी हो गई एक तो एक पर स्किव कोटिग ना एक होताइगा सबसे में पानई पते है घ्रम में से लग होते हैं इसके साथ यह आट्म के हैं भी절 Godわか unfortunate जोग सब्सक्राइब squishy बढया दिर्शिक हूं को कॉण यहाँ यह उसमें पर उसकोश करते हैं इसके स्कूर का ऊठोधा और जो इसकos को साफ करते हैं जो बड़ा द्रम में असमें असे डालते हैं उसमें उसमें स्क्रूव डालके उपर उपने जिंक वालें जुञते हैं तो यह मैं प्लिट्स लगते हैं वह में आपको दफांगा सारा तुर उसमें इतार रहता है जो उसमा 50 kg का बैरल विट्टिंग का उसमें आदे गंटे में है तो जाति चालती है जादाब자 फिर चाल होती है enclosed ethwo providing नहीं कॉर्टीं व्रॉठी कि जोbelt रखना है तो उसमें अगर कोटिंग जिन्क रखना है तो सीज़ा द्रयर में डाल दो अगर कलर करणे ऐऊ पर गोल्डन भी तो उसको बस कलर में डिप करके ड्रायर में डाल तो उसका जो सारा पानी alive को निकल जाएगा ँसकी एक आपकर जो इसो क्लि शख्रू को मार्किट में सेल होने के लिए लिए रेडी हो जाएगा दोस्तों यह देखे आप यह लॉम टेलाइज़स स्क्रूँ मशीन बन किया है तो ऐसा दिखता है पहले इस अब से पहले स्क्रूँ आएगा इसको ड्रम में डालेंगे ड्रम में डालके वाश करते हैं पानी से पानी रिसेकल है कि वा हो यह दे दे K Radio और यह संवर बाहें है कि अजुक् shifts कुछ ऐसा देखे गा यह जिसे ड्रम है निकाला्हिक आए तो वाश वान के बाद क्लु स्क्र्श देखता है कुछ इसके बाद हम ढौ डालें गे इसको ऐसीड बे admittedk कि दो को सबसे पहले एक वारी जो बन किया है वाश हो गया ड्रम में उसको एक बारी पानी से साफ करके इसको डालते हैं एसेड में अब देखिए एसेड ड्रम में डालते हैं जैसे सब्सक्रियू को बस इसको डालके बस निकाल देना है इसको रखना है जादी जिर नहीं रखते है जादा समय नहीं रखते है इसको इसको बस ड्रम में डाला है तो इसको निकाल देना है बस इसको इसको पार फिर से पानी में साफ करके इसको जो जिंक बैरल होता है ड्रम होता है जिसमें आपको यह देखिए इनोंने जो पहले जिंक हुआ हुआ है उसको निकाल लेंगे उसके बाद जो अभी जो एसीड में डाल के लाए हैं उसको इसमें डाल देंगे स्क्र्यू को इस जिंक किया हुआ निकाल लिया इनोंने और जो दूसरा जो फिर से जिंक करना है वो ड्रम में डाल देंगे यह देखो आप यह पहले जिंक हुआ है उसको निकाल दिया है अब जो जिंक होना है उसको डाल देंगे अंदर यह देखिए आप एक ड्रम की capacity पचास केजी की capacity होती है एक ड्रम की है इसको आधा गंटा इसãy occupy पीशे लगे लगी हुए इनक प्लेट तो आधा गंटा है गोर्डन कोटिंग करनी है तो इसको आपको गोल्डन कलर में डालना पड़े गहां यह कोपो भी गोल्डन टो गोर्डन कलर में डालेंग दिखिским सारा अगर आश्कु हूँ बढ़ें, connects the ड्रेयर में डालो वो जिनक रहेगा अगर और को ड्रक रथे तो तो करद वाले कैमिकल में डाल दो बस वो स्क्रू बनके रेडी हो जाता है यह इसके बाद इन्होंने ड्रैयर में डाल दिया है अब देखिए ड्रैयर में डाल के बाद इसमें होता है इसका सारा पानी निकल जाता है जो इसमें पानी लगा हो कोई भी कैमिकल बचा है तो सारा नेगल के इस प्रवियर में बनके सूख जाएगा अब इसको नोने बोरी में डाल के मार्किट में स्कॉप शेल कर सकते हो इसको बहुत इजी परशाइस सा कोई भी आदमी लगा सकता है इसको था एक तो यह टाइप हो जाती है एक टाइप होती है कि अगर आप ने कोई भी ब्लांट नहीं लगाना साथ में सिर्फ शेल कि में और प्रयूट रजू के लिगा ये लगा रही हो तो आप श्री समौल रडे का इंज लोग होतें सिर्फ जिन्क का ही काम करते हैं था प्लानट कोटम करके आपको देंगे बहुत सारी जो लोगोते हैं उन्ह लगेगी अगर आपने माइनस वाला नाना है तो उसमें आपका एच भी वैर भी चल जाएगी तो आपका हैड नहीं सही बनेगा इसलिए लगती है लगती है यह आपका 50 रपे से लेकर शाठ रपे के लिए कम ज्यादा होती रहते हैं कभी चालीश भी हो जाती है तो प्राइज का डेली का रॉम ट्रिल का इसका वायर का डेली का प्राइज होता है तो यह प्राइज कुछ फिक्स प्राइज नहीं है एज अप्रॉक्सिमेट सब्सक्राइज को निकालने के लिए बिताया है तो जो उसका ड्राइज वाल है यह आपका पर केजी की पर से पंदरा से बीस केजी का प्रॉफित आपको पर केजी की पिशे निकल जाएगा तो इसको आप मशीन को डेली भी अगर चिला देयो तो आप लगी सानी से मियव कर वी से 25 जार कमा सकते हो बहुदम प्रॉफिते बिजनस को आपने से हम पर कर लें इसको है थी को प्रोसेलर होते हैं इसको कोंप ने कोंड्रेक्टर कुर्णे बिल्डिंग कौनक्टर हैं कि इस लिए कोई बिना रहा बेल्डिंग विए इसमें चैनल लगा विम ज्क तो इसकी बहुत मार्केट है तो इसके साथ आप वायर नेल मशीन भी लगा सकते उसी के साथ कि जोस्त में अपने अलग जगह ने बेचने जाना वो जितने जो अपने पेले किसी को दे रहे हो हाडवेर होलसेलर कंट्रेक्टर उन्हीं को उन्हें उन्हें वहीं सेम मट्रियल क्योंकि एक ही लाइन का प्रड़क्ट है कोई अलग प्रड़क्ट नहीं है यह भी वायर के लेटीड है वह भी वायर के लेटीड ही है तो यह बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस है अगर कोई भी आदमी मशीन को बाय करना चाहता है तो नीचे दिए गए नंबर पे आप आप मैसी करो हमें यह मशीन चाहिए तो उसकी आपको उसी तुरंद आपको डिटेल्स चाह रहेंगी आप इस बिजनस को शुरू करने के लिए बैंक से लोन भी ले सकते हैं हम आप प्रॉटेशन प्रवाइड करवा देंगे सरकार के बहुत सारे स्कीम जाया है आजकल PME GMS SME उसके तहत आप लोन लेकर बिजनस को शुरू कर सकते हैं क्योंकि सरकार आज कल स्टार्टक्स के लिए बहुत सारी इसने स्कीम नकाली हुई है तो उसी स्कीम से का फैदा ठाते हूँ हम आज बिजनस शुरू करो तो बहुत बढ़िया होगा आपके लिए बिजनस करोगे तो बहुत बढ़ी है आपने मारी वीडियो लाज तक देखी आपका बहुत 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 बन्यवाद को पहनी बढ़ देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबाली जिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लूट कि जाएंगे उसकी सुचना आपको ताकि नहीं बिजनेस आइडियेस पहुचे सबसे पहले आपके पर